नमस्कार आओ सीखो.com पर आपका स्वागत है मैं हूँ केलाश शर्मा और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सीखना होता क्या है? क्या सीखें? क्यों सीखें? कैसे सीखें? हम अपने जिन्दगी में अक्सर कुछ न कुछ तो सीखते ही रहते हैं पढ़ने लिखने के अलावा हम सुनकर, देखकर, सूंग कर, चक कर कई माध्यमों से हम सीखते हैं कभी-कभी तुम सोच कर भी सीखते हैं कई बार तुम्हें पता ही नहीं होता कि हम सीख रहे हैं पर हम दरसल सीख रहे होते हैं जब हम पैदा हुए तुम केवल रो सकते थे पर हसना और मुस्कुराना हमने इस दुनिया में रहकर सीखाए खाना, पीना, नाचना, गाना ऐसी अनेक गतिविदियां हैं जिने हमने सीखाए यानि लाखो हजारों चीजें हम सीख चुके हैं लाखो हजारों चीजें हमें अपनी जिंदगी में आगे भी सीखनी है जानना, समझना, सीखना और सिखाना ये सारे काम जिन्दगी के रास्तों को आसान बनाते हैं समस्याओं को हल करते हैं और हल न भी करें तो कम से कम, कम तो करते ही हैं सीखना जिन्दगी काई यानि जिन्दा रहने काई दूसरा नाम है तो आओ, सीखो, कुछ अच्छी बातें, कुछ उपयोगी बातें, यानि कुछ काम की बातें आज का युग IT यानि Information Technology का युग है सरल हिंदी में इसे सूचना या जानकारी का युग भी कह सकते हैं सही जानकारियां जीवन को स्वर्ग जेसा सुख देती है तो जानकारियों का न होना या गलत जानकारी होना जीवन को नर्क जेसा दुखत भी बना सकता है यह वैसाई है जिसे आपका सर दुख रहा है और आपके पास जानकारी है कि कौन सा बाम लगाने से या कौन सी दवाई लेने से आपको रहत मिल सकती है तो आप उस दवाई का अपयोग करकर तुरंत अच्छे हो सकते हैं परन्तु यदि आपके पास जानकारी का अभाव है यानि की कमी है तो आप दर्द से तलबते रहेंगे, परिशान होते रहेंगे पर तीसरी इस्तिती ये है कि आपके पास गलत जानकारी है इस इस्तिति में तो आप अपने जीवन को बच से बत्तर बना देंगे तो आओ, सीखो, खुशाली यानि सुख और आनंद के लिए आओ, सीखो, तरक्की और काम्याभी यानि विकास और सफलता के लिए आओ सीखो, जिन्दगी में कदम कदम पर काम आने वाली धेर सारी छोटी बातें, बड़ी बातें, खटी, मीटी, कड़ी बातें आपका जीवन आपकी अनमुल संपत्ति है, इसकी रक्षा करें, इसे सजाएं, समारें और इसे अपने स्वयम के, अपने परिवार के और देश के साथ साथ संपूर्ण जगत के लिए उपयोगी बनाएं आपकी तरक्की देश की तरक्की है, आपका सीखना आपकी तरक्की का पक्का रास्ता है और आओ सीखो, आपको आवास दे रहा है कि आओ और सीखो, बहतर जीओ, धन्यवाद, जैहिंद